नमस्कार दोस्तो फैमिली लोग के लेक्चर नमबर साथ में आप सभी का स्वागत है आज के लेक्चर में हम लोग हिंदू मैरेज आक्ट 1955 के जो इंपॉर्टन डेफिनेशन्स है उनका पार्ट टू देख रहे हैं सेक्शन 3 के अंदर हमें डेफिनेशन्स समझाए गए हैं तो आज के लेक्चर में हम लोग फुल बलड, हाप बलड और यूटेराइन बलड का डेफिनेशन देखेंगे इसके बाद में सपिंडा रिलेशन्शिप इस कॉंसेप्ट को अच्छे से जानेंगे सपिंडा रिलेशन्शिप बहुत ही इंपॉर्टन कॉंसेप्ट है और बलड का मतलब है सगे भाई, सगे भाई यानि जिनका बाप भी एक है और मा भी एक है और ऐसे सगे भाईयों को हम लोग कहेंगे फुल बलड रिलेटिवस भाई के अंदर मैं बहन भी कहा रहा हूँ सगा भाई और सगी बहन अगर इन दोनों का बाप और मा सेम होगी तो इन्हें हम लोग कहेंगे फुल बलड रिलेटिवस हाफ बलड का मतलब है बाप तो एक है लेकिन अलग-अलग माए है तो वो एक दूसरे के हाफ ब्रदर होंगे या फिर हाफ सिस्टर्स होंगे या फिर हाफ बलड रिलेटिवस इन्हें हम लोग कहेंगे uterine blood का मतलब uterine blood हम लोग अगली slide में देख रहे हैं लेकिन concept आप समझ लो मा एक है लेकिन बाप अलग-अलग है इनको हम लोग कहेंगे uterine blood relatives section 3 subsection D of Hindu marriage act defines uterine blood two persons are said to be related to each other by uterine blood when they are descended from common ancestors but by different husbands in clauses C and D ancestor includes the father and ancestors includes the mother इसका मतलब है मा एक है लेकिन बाप अलग-अलग है तो ऐसे बच्चे एक दूसरे के uterine blood relatives माने जाएंगे अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं sapinda relationship बहुत ही important concept है पहला बेराक का वर्डिंग है sapinda relationship with reference to any person Yout delegation extends as far as the third generation, inclusive, in the line of assent through the mother and fifth generation inclusive in the line of assent through the father The line being traced upwards in each case from the person concerned we is counted as the first generation Two persons are said to be sapindas of each other if one is a lineal ascendant of other within the limit of sapinda relationship or if they have a common lineal ascendant who is within the limit of sapinda relationship with reference to each of them बहुती ज्यादा complicated wordings है लेकिन concept एकदम साफ है एकदम आसान है मैं आपको समझाता हूँ सबसे पहले तो यह जो explanation है या फिर जो bareck का wordings है मैं आपको बहुती common example में या फिर common language में समझाता हूँ two persons are said to be sapindas of each other if they are related to each other by below way मतलब नीचे दिये गए तरीकों से या फिर नीचे दिये गए रिष्टेदारी के अंदर दो लोग आते हैं तो वो एक दूसरे के sapinda माने जाते हैं या फिर एक पिंड के इंसान या फिर एक पिंड के relative माने जाते हैं इन दो इंसानों के बीच में शादी नहीं होगी आपको बहुत ही difficult लग रहा होगा ये concept मैं आपको diagram के जरीए समझाता हूँ ये है sapinda relationship मान लिजिए A और B इन दोनों को एक दूसरे से शादी करनी है A एक मर्द है और B एक औरत है या फिर A एक लड़का है B एक लड़की है इन दोनों के बीच में sapinda relationship नहीं होनी चाहिए यानि A और B एक दूसरे के relatives नहीं होने चाहिए यहाँ पर M का मतलब है mother और F का मतलब है father यानि A और B इन दोनों के बीच में relationship नहीं होनी चाहिए B जो है वो A की father के side से 5 पीडियों तक किसी भी इनसान की relative नहीं होनी चाहिए और mother की side की ओर से 3 पीडियों की कोई भी relative नहीं होनी चाहिए इसका मतलब है A और B के बीच में कोई relationship नहीं होना चाहिए मान लीजिए B की मा और A relatives है या फिर B की दादी और A relative है या फिर B के दादी की दादी और A relatives है तो यह दोनो एक दूसरे के सपिंडा माने जाएंगे या फिर एक पिंड के रिष्टेदार माने जाएंगे या फिर A और B इन दोनों को एक दूसरे से शादी करनी है लेकिन B का बाप और A एक दूसरे के relatives है या फिर B का बाप का बाप या फिर A एक दूसरे के रिलेटिवस है या फिर B का जो बाप के बाप का बाप है जिसे हम लोग मराथी में कहते है खापर पंजोबा और A एक दूसरे के रिलेटिवस है या फिर B के बाप के बाप के बाप का बाप और A एक दूसरे के रिलेटिवस है या फिर बाप के बाप के बाप के बाप का बाप और A इन दोनों के बीच में रिष्टा है तो इस रिष्टे को हम लोग prohibited degree of relationship कहेंगे A और B के बीच में शादी नहीं होगी अगर A और B के बीच में इन पीडियों के अंदर कोई relation नहीं है तो वो शादी कर सकते हैं अगर A और B इनके बीच में शादी करानी हो तो उन दोनों के बीच में मा की तरफ से तीन पीडी और बाप की तरफ से पाच पीडी तक कोई रिष्टा नहीं होना चाहिए और इस slide से आप सपिंडा relationship बहुत ही अच्छे से और बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं जो bear act का wording है उसे भूल जाना explanation जो है वो पूरी तरह से लिख के आना इस slide का screenshot ले लेना और हो सके तो अपने exam के अंदर ये diagram जरूर बना के आना इससे आपका impression भी बहुत अच्छा पड़ेगा आपको marks भी बहुत अच्छे मिलेंगे और concept भी आपका clear हो जाएगा so that's it for today's lecture thank you so much please like share and subscribe to my channel